गाइस काफ़ी लोग Flask का इस्तेमाल करते हैं अपनी वेब ऐप्स को बनाने के लिए और TailwindCSS को इस्तेमाल करते वक्त स्ट्रगल करते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को सही तरीका बताऊंगा कि अगर आप लोग Flask यूज़ कर रहे हैं तो TailwindCSS को किस तरह से कन्वीनियंटली यूज़ करना है डेवलप करने के लिए और किस तरह से आप लोग TailwindCSS की मदद से डेवलप कर सकते हो अपनी Flask एप्लीकेशन को। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys, यहाँ पर सबसे पहला काम जो मैं करूँगा वो ये है कि एक फोल्डर बनाऊंगा और उसका नाम मैं रखूँगा Flask with Tailwind और मैं इसको खोलने वाला हूँ विजुअल स्टूडियो कोड में। तो मैं यहाँ पर यहाँ पर टर्मिनल खोलकर कोड डॉट लिख दूंगा और ये मेरा यहाँ पर खुल चुका है फोल्डर। बिल्कुल Flask का जो हमारा स्ट्रक्चर होता है, मनीनी main dot P Y, main dot P Y नाम से एक फाइल बनाऊंगा मैं, मेन डॉट पी वाई, फिर एक फोल्डर बनाऊंगा स्टैटिक नाम से और फिर एक फोल्डर बनाऊंगा मैं टेम्पलेट्स नाम से। तो हम चाहते क्या हैं, हम ये चाहते हैं कि हमारा जो Flask प्रोजेक्ट है उसमें हम Tailwind यूज़ कर पाएँ। तो सबसे पहले मैं गूगल क्रोम पे जाऊंगा और Flask का जो हमारा डॉक्यूमेंटेशन है, Flask minimal app, minimal app, और ऑब्वियसली मैं Flask 2.2 की मिनिमल ऐप लेकर आना चाहता हूँ। यहाँ पर Flask वर्जन 2 मैं यूज़ कर रहा हूँ और मैं सिंपली क्या करने वाला हूँ अभी यहाँ पर कि मैं जो एक क्विक स्टार्ट गाइड है यहाँ से कोड लेकर आ रहा हूँ, मतलब कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं कर रहा हूँ। बस यहाँ पर मैं app dot run debug is equal to true लिख रहा हूँ और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, रेंडर टेम्पलेट को इंपोर्ट करूँगा। तो मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से कर सकता हूँ, रिटर्न रेंडर टेम्पलेट, और यहाँ पर मैं लिख दूँगा index dot H T M L, index dot H T M L, और टेम्पलेट्स के अंदर एक index dot H T M L यहाँ पर मैं एक डाल दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मेरी TailwindCSS use मैं कर पाऊँ। तो सबसे पहला काम जो आप लोग करोगे वो ये है कि TailwindCSS की एक्सटेंशन होती है Tailwind, और TailwindCSS की उस एक्सटेंशन को आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। Tailwind Labs की तरफ से ये एक्सटेंशन है, ये आपको ऑटो कंप्लीट देती है। इस तरह से जब भी आप टाइप करना शुरू करोगे तो आपको ऑटो कंप्लीट मिलेगा। जैसे आपने बी जी लिखा तो यहाँ पर बी जी टील और ये सब इस तरह से देखने को मिलेगा आपको। इस तरह से आपने बी लिखा, बी जी आर ई लिखा और आपको ये सारे ड्रॉप डाउन्स मिलना शुरू हो जाएंगे। तो ये आप लोग ज़रूर इंस्टॉल कर लें। तो ये एक बार आपने एक्सटेंशन इंस्टॉल कर ली, अब आप दोबारा यहाँ पर आ जाएं अपने Flask प्रोजेक्ट में। हमें करना क्या है, सबसे पहले इस डायरेक्टरी को as a Node J S project initialize करना है। तो मैं लिखूंगा N P M init. Make sure कि आपने नोड जे एस और इनिट इंस्टॉल किया हुआ है। अगर नहीं किया हुआ है तो यार सिंपली क्या करें, नोड जे एस डाउनलोड लिखें और यहाँ से नोड जे एस डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लें। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ठीक है। और इसके बाद आप लोग यहाँ पर N P M init minus Y लिख लें। N P M init minus Y लिखने से यहाँ पर आपको एक पैकेज डॉट जेसन देखने को मिल जाएगी। अब आप लोग एन पी एम इंस्टॉल या फिर यान भी यूज़ कर सकते हैं आप, लेकिन अगर आपको नहीं पता ये सब क्या है तो एन पी एम से कर लें, जैसे मैं कर रहा हूँ अभी यहाँ पर N P M install TailwindCSS. मुझे पता है आप में से कई लोग Python डेवलपर्स होंगे तो ये सब ज़्यादा जानते नहीं होंगे, बट जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे के वैसे आप लोग इसको करें और आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, TailwindCSS यहाँ पर आ, मैंने इंस्टॉल कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, TailwindCSS की डॉक्यूमेंटेशन में जाएंगे, ठीक है। TailwindCSS की डॉक्यूमेंटेशन में जाकर गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे और हम क्या करेंगे, N P X Tailwind C S S init ये कमांड जो है ये चलाएंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर इसको चला देते हैं और यहाँ पर एक फ़ाइल बनेगी, दो फाइल्स बनती हैं एक्चुअली, क्रिएटेड टेलविंड, हाँ एक फाइल बनी tailwind dot config dot J S, ये फाइल बन गई, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये फाइल के अंदर हमें ये डालना होता है कि कौन सी फाइल को हम वॉच करना चाहते हैं, मतलब किस फाइल के अंदर हम क्लासेस को कंपाइल करना चाहते हैं, क्योंकि होता क्या है, TailwindCSS सारी क्लासेस बाय डिफ़ॉल्ट नहीं देता है, वो शिप नहीं करता है ब्राउज़र में, सिर्फ वो क्लासेस शिप करता है जो कि आप यूज़ कर रहे हैं, जो कि यूज़ में आ रही हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हमने कर दी। अब उसके बाद हमको ये कमांड चलाना होता है जो कि क्या करता है, इनपुट और आउटपुट इन दोनों फाइल्स को जो है सिंक करके रखता है। मैं आपको बताता हूँ इस बात का क्या मतलब हुआ। सबसे पहले तो मैं ये जो तीन यहाँ पर लाइन दी हुई है टेलविंड की, इसको अपने स्टैटिक के अंदर एक फोल्डर बनाऊंगा सबसे पहले, और मैं वो फोल्डर CSS नाम से बनाऊंगा। तो यहाँ पर SRC और CSS कुछ भी बना सकते हो आप, मैं यहाँ पर CSS नाम से बना रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर CSS नाम से फोल्डर बना लिया और मैं क्या करूँगा, इसके अंदर चाहूँगा कि TailwindCSS मुझे फाइल बनाकर दे दे, और एक और फोल्डर मैं बनाऊंगा और उसका नाम मैं रखूँगा SRC, ठीक है। इनफैक्ट इस फोल्डर को मैं स्टैटिक के अंदर डालूंगा, मूव। तो बेसिकली ऐसे बनाना है आपको, स्टैटिक के अंदर CSS और SRC। यहाँ से नहीं बना पा रहे हो तो जाकर फाइंडर या एक्सप्लोरर से बना लेना। मुझे पता है आप लोग फोल्डर तो बनाना जानते ही हो, बट मेरे पास कभी-कभी क्वेश्चंस आते हैं इसलिए मैं कह रहा हूँ। अब इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर लिखना है main dot C S S और main dot C S S में आपने ये डालना है, और यहाँ पर हम चाहेंगे कि हमारी style dot C S S बन जाए, ठीक है। लेकिन उससे भी पहले यहाँ पर हम ये बताना चाहेंगे TailwindCSS की कौन सी फाइल वॉच करनी है। तो हम कहेंगे टेम्पलेट्स फोल्डर के अंदर सारी फाइल्स को वॉच करो, ठीक है। तो हमने कहा है कि डॉट स्लैश टेम्पलेट्स के अंदर सारी फाइल्स को वॉच करो, स्टार लगा दिया मैंने यहाँ पर, ये मैंने यहाँ पर पैटर्न लिखा है। अब मैं क्या करूँगा कि ये जो कमांड है हमारा एन पी एक्स वाला, इसको मैं कॉपी करूँगा और इसको मैं कॉपी करके क्या करूँगा कि इसको मैं चलाऊँगा यहाँ पर अभी, ठीक है। तो मैं ज़रा पाथ चेक कर लेता हूँ। तो डॉट स्लैश स्टैटिक के अंदर हमारी main dot C S S ना कह के क्या हम इसको input dot C S S कह सकते हैं, क्योंकि वो नाम मुझे ज़्यादा ऐप्ट लग रहा है। ये हमारी इनपुट CSS है और इसके बाद आउटपुट स्टैटिक के अंदर एस आर सी के अंदर input dot C S S और आउटपुट हमें चाहिए डॉट स्लैश स्टैटिक के अंदर CSS के अंदर मान लो main dot C S S, ठीक है। और ये माइनस माइनस वॉच से क्या होता है कि ये वॉच करता रहता है इस फाइल को कब ये चेंज हुई। तो इसको चला कर देखते हैं। इसको मैंने चला कर दिया तो ये कह रहा है कि no utility classes were detected in your source files, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर चेंज करूँगा ना अपनी index dot H T M L को, जैसे मैं मान लो लिखता हूँ डेव डॉट कंटेनर, ठीक है, मान लो मैंने ये लिखा और div dot B G red fifty मान लो मैंने लिखा यहाँ पर और मैं सेव करूँ, कुछ भी लिखूँ यहाँ पर, तो ये रीबिल्ड कर रहा है। देखो रीबिल्डिंग रीबिल्डिंग, जैसे जैसे ये फाइल चेंज होती रहेगी ये दोबारा बिल्ड करेगा। और मैं बिल्ड प्रोसेस क्या करती है ये मैं बताता हूँ आपको। ये main dot C S S ने जनरेट कर दी। अभी हमें देखना ये है कि क्या यहाँ पर main dot C S S के अंदर हमको ये बी जी वाली फाइल मिली कि नहीं मिली। हाँ मिली, बी जी रेड फिफ्टी है इसमें, बी जी रेड फिफ्टी है। अब मान लो मैं अपनी फाइल में डिसाइड करता हूँ कि मुझे बी जी टील भी यूज़ करना है, तो मैं क्या करूँगा, मान लो मैंने एक स्पैन टैग बनाया और उस स्पैन टैग के अंदर मैंने मान लो एक क्लास यूज़ करनी है B G teal, B G teal four hundred. तो ये देखो यहाँ पर ये क्या करेगा कि इसको दोबारा से रीबिल्ड करेगा और इस तरह से रीबिल्ड करेगा कि यहाँ पर टील भी मुझे देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हो। पहले ये बी जी टील फोर हंड्रेड नहीं था। तो ये बहुत अच्छी जॉब करता है Tailwind C S S of shipping only those classes जो कि हम यूज़ कर रहे हैं, सिर्फ वही क्लासेस शिप करता है जो कि हम यूज़ कर रहे हैं अपनी index dot H T M L में। अब आप में से कई लोग सोचोगे कि यार ये मैं बार बार इतना बड़ा कमांड याद करूँ क्या, मतलब बार बार चलाना पड़ेगा क्या मुझे, कि ये क्या एक बहुत बड़ा पेन नहीं है मेरे लिए? तो हाँ यार पेन तो है, ठीक है। और इसीलिए मैं क्या चाहता हूँ कि ये जो कमांड था, मैंने कहाँ लिखा था, आई फॉरगॉट कहाँ लिखा था मैंने, आई थिंक मैंने वो main dot C S S में लिख दिया था, if I am not wrong, पता नहीं मैंने कहाँ लिखा था उसको। मैं वीडियो पीछे करके खुद भी देखना चाहूँगा मैंने कहाँ लिख दिया था वो कमांड, बट ये कमांड मेरे पास सेफ है, मैं इसको कॉपी करूँगा कमांड को और मैं क्या करूँगा अपनी पैकेज डॉट जेसन के अंदर एक स्क्रिप्ट ऐड करूँगा और इस स्क्रिप्ट के अंदर मैं क्या लिखूँगा, बिल्ड, ठीक है, या फिर आ, कुछ भी लिख सकता हूँ, टेलविंड, टेलविंड नाम से बना सकता हूँ मैं एक स्क्रिप्ट। और मैं क्या करूँगा कुछ इस तरह से ये स्क्रिप्ट यहाँ पर डाल दूँगा, एन पी एक्स करके ये मैंने स्क्रिप्ट डाल दी। अब मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, N P M run, N P M run और टेलविंड। तो ये N P M run Tailwind करने से ये तो चलती रहेगी मेरी स्क्रिप्ट। और एक नए टर्मिनल में आकर मैं Flask ऐप अपनी रन कर दूंगा। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा Python three main dot P Y. तो ये मेरी Flask का डेवलपमेंट सर्वर चल गया। तो देखो मैं अगर इसको खोलूंगा तो यहाँ पर ये इस तरह से आ रहा है, लेकिन मेरी क्लासेस यूज़ नहीं हो रही है अभी तक, टेलविंड यहाँ पर आया नहीं है, क्योंकि मैं अगर टेलविंड आया होता तो ये टील वाला टील कलर से आता और ये वाला जो है रेड फिफ्टी से आता। तो उसका रीज़न ये है कि मैंने इंक्लूड ही नहीं करी अपनी ये main dot C S S. तो main dot C S S तो इंक्लूड करनी पड़ेगी ना। तो मैं यहाँ पर लिंक में जाऊँगा, rel is equal to style sheet में जाऊँगा, लिखूंगा यहाँ पर slash static slash C S S और slash main dot C S S. और अब मैं रीलोड करूँगा अगर, तो आप देखो ये टील आ गया, ये बी जी फिफ्टी आ गया, बी जी रेड फिफ्टी, ठीक है। आप इसको फाइव हंड्रेड करोगे तो पूरा डार्क वाला रेड आ जाएगा। तो अब यहाँ पर देखो मैंने यहाँ पर ये डार्क वाला रेड कर दिया, और ये पॉसिबल इसलिए हो पाया बी जी रेड फाइव हंड्रेड करके मुझे रेड कलर इसलिए दिख पाया क्योंकि ये वाली प्रोसेस चल रही है। तो डेवलपमेंट करने का सही तरीका ये है कि आप लोगों को एक टर्मिनल पे तो ये वाली प्रोसेस को चलता हुआ छोड़ना है, ठीक है, और फिर उसके बाद आपको अपना एक टर्मिनल पे ये Flask ऐप चलाना है। अगर आप विंडोज़ में हो तो आजकल विंडोज़ में टैब्स आ रही हैं टर्मिनल में, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगी। तो यही तरीका है यार, इस तरह से आप लोग कर सकते हो TailwindCSS को अपनी Flask ऐप के साथ, ठीक है। तो अभी मैं आपको और क्लासेस ऐड करके दिखाता हूँ। यहाँ पर अब मान लो मैं कोई टेलविंड का कंपोनेंट लेकर आता हूँ, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, tail blocks dot C C पर जाता हूँ और मान लो मैं डिसाइड करता हूँ कि मैं ये ये यूज़ करना चाहता हूँ, मान लो मैंने डिसाइड किया तो ऊप्स कंट्रोल एस दब गया गलती से, कोई बात नहीं, ठीक है। यहाँ पर मैं इसको कॉपी टू क्लिपबोर्ड नहीं किया गया, कर दिया कॉपी टू क्लिपबोर्ड। अब मैं इसको पेस्ट करूँगा और पेस्ट करने के बाद अब मैं इसको रीलोड करूँगा अपने इस डॉक्यूमेंट को और देखूँगा कि क्या ये कंपोनेंट ठीक से आ रहा है। हाँ, ये ठीक से आ रहा है क्योंकि TailwindCSS ठीक से इंक्लूड हो चुकी है मेरी Flask ऐप में। अब मैं इसके सारे कंपोनेंट्स यूज़ करके हेडर फुटर वगैरह यूज़ करके वेबसाइट बना सकता हूँ पूरी, जैसे कि आप अभी देख ही सकते हो। यहाँ पर अगर आप फुटर या हेडर या कुछ भी यूज़ करना चाहते हो, जैसे मान लो मैं ये हेडर यूज़ करना चाहता हूँ, मैं सिंपली कॉपी टू क्लिपबोर्ड करूँगा इसको और इसको एट द टॉप डाल दूंगा। ये कंटेनर वगैरह हटा देता हूँ, ये सिर्फ मैंने ऐसी डमी के लिए बनाया था। अभी मैं इसको रीलोड करूँगा तो देखो इस तरह से मैं अपनी पूरी वेबसाइट टेलविंड में बना सकता हूँ। तो यूआई पॉइंट ऑफ व्यू से टेलविंड और टेल ब्लॉक्स का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। अगर आप यूआई पे ज़्यादा फोकस नहीं देना चाहते अपनी एप्लीकेशन बनाते वक्त, लॉजिक पर फोकस देना चाहते हैं तो, तो इस तरह से आप लोग यूज़ कर सकते हैं। मेक श्योर कि दो टर्मिनल्स आपके चल रहे हैं। अगर आपने इस प्रोसेस को स्टॉप कर दिया, मैं आपको एज एन एग्जांपल दिखाता हूँ। अगर इस प्रोसेस को आपने स्टॉप कर दिया, रीबिल्डिंग वाली प्रोसेस को, और अब आप लोग आते हो यहाँ पर अपनी एच टी एम एल में, और अब आप यहाँ पर अगर मान लो एक एलिमेंट डालते हो, मान लो डिव डॉट कंटेनर मैंने डाला और मैं मान लो बी जी ब्लू नाइन फिफ्टी डालता हूँ, तो मैं अगर यहाँ पर लिखूँ I am blue nine fifty, I am blue nine fifty मैंने लिखा, तो रीलोड करूँगा तो ये I am blue nine fifty actual में ब्लू नाइन फिफ्टी कलर नहीं लेगा, क्योंकि मेरी बिल्डिंग की प्रोसेस स्टॉप हो चुकी है और ब्लू नाइन फिफ्टी क्लास मेरे इनिशियल बंडल में शिप नहीं होकर आई थी। और अब मुझे अगर इसको देखना है ब्लू नाइन फिफ्टी के तौर पर, अगर मुझे देखना है कि इसका बैकग्राउंड कलर एक्चुअल में चेंज हो, अप्लाई हो, तो मैं दोबारा से N P M run init करूँगा, सॉरी टेलविंड करूँगा। क्यों मैंने इतना छोटा कमांड बनाया? क्योंकि मुझे ये बार बार चलाने की टेंशन नहीं लेनी है, मुझे इसको याद नहीं करना है बार बार इतने बड़े कमांड को, वरना मुझे इतने बड़े कमांड को याद करके पूरा माइनस आई माइनस ओ करना पड़ता। तो एक तरह से मैंने सिंप्लीफाई कर लिया अपने कमांड को। अब देखो मैं इसको रीलोड करूंगा तो ब्लू नाइन फिफ्टी आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। मैं चाहूँ तो टेक्स्ट वाइट भी लगा सकता हूँ इसमें। तो पहले क्या होता था, TailwindCSS को एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म मिला करता था कि यार इतनी सारी यूटिलिटी क्लासेस आप शिप कर रहे हो ब्राउजर में, यूज़ हो रही है नहीं हो रही है उसके बावजूद भी आप शिप कर रहे हो। लेकिन अब क्या है कि सिर्फ वो क्लासेस शिप होती हैं जो कि एक्चुअल में यूज़ आप लोग कर रहे हो। तो this is the right way to use TailwindCSS with Flask. I hope कि आप लोग को समझ में आ गई कि टेलविंड को Flask में किस तरह से यूज़ करना है। अगर आप लोग एक Python डेवलपर हैं या आप लोग मेरे रिसेंट Flask के वीडियोस देख रहे हैं और टेलविंड यूज़ करने की सोच रहे हैं, मैंने बूटस्ट्रैप यूज़ किया हुआ है अपने रिसेंट प्रोजेक्ट में, अगर आप सोच रहे हैं टेलविंड यूज़ करना तो आप कर सकते हैं, and this is the approach you need to go for. So I hope कि आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी और आप लोग को ये वीडियो इंसाइटफुल लगी और आप लोग अब TailwindCSS का इस्तेमाल करके अपनी वेब ऐप्स को बनाएंगे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.